Hello everyone, welcome back to my channel. हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर surface chemistry और आज है surface chemistry का ट्वेंटी फिफ्थ लेक्चर, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे Tyndall इफेक्ट के बारे में, जो कि फिफ्थ प्रॉपर्टी है कोलॉइड्स की। देखिए, हम लोग चार प्रॉपर्टीज़ पढ़ चुके थे। पहली थी हमारी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, दूसरी थी हमारी इलेक्ट्रोफोरेसिस, कलर के बारे में भी पढ़ चुके हैं जो कि थी हमारी तीसरी प्रॉपर्टी, और फोर्थ प्रॉपर्टी थी हमारी ब्रोमीन मूवमेंट। हम लोगों ने चार प्रॉपर्टीज़ पढ़ ली है, सेवन प्रॉपर्टीज़ हम लोगों को पढ़नी है। आज हम लोग पढ़ेंगे फिफ्थ प्रॉपर्टी जो कि है Tyndall इफेक्ट के बारे में। तो देखिए क्या लिखा है, लिखा है a beam of light is pass through a true solution like a common salt and and water placed in a dark room and it is viewed perpendicularly to the path of light, then the path of light remain dark. क्या कह रहा है आपसे समझने की कोशिश कीजिएगा। सबसे पहले आपको ट्रू सॉल्यूशन के बारे में बोला गया। देखिए क्या करना है आपको, सबसे पहले आप ट्रू सॉल्यूशन लीजिए, ट्रू सॉल्यूशन लीजिए। ये हम लोग एक कंटेनर में हम लोगों ने क्या किया, ट्रू सॉल्यूशन ले लिया जो कि है NaCl का और वाटर का एक हम लोगों ने ट्रू सॉल्यूशन ले लिया। इसको आप डार्क रूम में प्लेस करिए और क्या करिए, पॉइंट सोर्स से लाइट, लाइट दिखाइए। ठीक, पॉइंट सोर्स से लाइट अगर आप देखेंगे और इसको परपेंडिकुलरली देखेंगे तो आपको क्या मिलेगा कि लाइट जैसे यहाँ से आएगी और वैसे ही वापस यहाँ निकल जाएगी, राइट। जो हमारे ट्रू सॉल्यूशन का जो पाथ है वो विजिबल नहीं होगा, वो डार्क का डार्क ही रहेगा। ये होता है आपके ट्रू सॉल्यूशन में, राइट। यही लिखा था, राइट। अब आगे देखते हैं क्या बोल रहा है आपसे। क्या है, when beam of light is pass through a colloidal solution. अब आपको क्या करना है, ये आप लोगों ने ट्रू सॉल्यूशन से बीम ऑफ लाइट पास करा दिए, अब आपको लेना है कोलॉइडल सॉल्यूशन। तो चलिए कोलॉइडल सॉल्यूशन लेते हैं। कोलॉइडल सॉल्यूशन, कोलॉइडल सॉल्यूशन के एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं, स्टार्च इन वाटर, राइट। देखिए अब हम लोग कोलॉइडल सॉल्यूशन लेते हैं एक कंटेनर में। ये है हमारा एक colloidal solution, starch in water, right. Colloidal solution taken in a test tube, place in a dark room. अब हम लोग इसको क्या करेंगे, डार्क रूम में प्लेस कर देंगे, okay. And it is viewed perpendicularly to the path of light, then the path of light is, then the path of light is illuminated with the bluish light and the path of light became visible. The colloidal particles are seen as the point of light in state of zigzag and random movement as seen under microscope. देखिए इसमें क्या होगा, ये आपने क्या किया, कोलॉइडल सॉल्यूशन लिया, फिर इसमें भी आप क्या करोगे, पॉइंट सोर्स से जब लाइट दिखाओगे और इसको परपेंडिकुलरली व्यू करोगे तो आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा कि अंदर भी हमारी लाइट का जो पाथ है वो क्या हो जाएगा, विजिबल हो जाएगा। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं Tyndall effect. The illumination of path of light is known as Tyndall effect, right.
और आपसे क्या कह रहा है, ये ऐसा होता क्यों है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो कोलॉइड के पार्टिकल्स होते हैं, हमें सबको पता है वो जिगजैग मोशन में होते हैं, और जिगजैग मोशन में होने की वजह से एक कोलॉइड का पार्टिकल एक सोर्स लाइट की तरह काम करता है। किसकी तरह काम करता है? कोलॉइडल के जो पार्टिकल्स होते हैं वो पॉइंट ऑफ लाइट की तरह काम करते हैं। ओके, ये हो गया। जो हमारा एक पार्टिकल है वो किसकी तरह वर्क कर रहा है? वो वर्क कर रहा है पॉइंट ऑफ लाइट की तरह, राइट। आगे देखते हैं आगे क्या है। आगे लिखा है इट अकर ड्यू टू, अब ये क्यों होता है? देखिए it occur due to the absorption of light by the colloidal particle as a result when they became visible. क्या होता है, जो कोलॉइडल के पार्टिकल्स होते हैं वो लाइट एब्जॉर्ब कर लेते हैं, which they became visible and finally they scattered light from their surface. क्या करते हैं और अपने सरफेस से लाइट को स्कैटर करते हैं। Hence the path of light became illuminated. इसी वजह से इनका जो पाथ होता है वो इल्यूमिनेटेड हो जाता है। आपको पता चलती है कि किस मैनर में जो लाइट है आपकी, इधर से आपने इधर देखी, राइट। इसमें आपको नहीं पता कि किस मैनर में लाइट आ रही है। पाथ हमेशा ट्रू सॉल्यूशन में डार्क रहता है, लेकिन वहीं कोलॉइडल सॉल्यूशन में इसका जो पाथ होता है वो इल्यूमिनेटेड हो जाता है। आप देख पाते हो कि आपकी लाइट यहाँ से यहाँ तक कैसे आई है, राइट। आगे क्या लिखा है, this scattering, this light scattering effect by the colloidal particle was first studies by Faraday. ये सबसे पहले किसने देखा था? ये सबसे पहले देखा था फराडे ने देखा था, and later explain by Tyndall. फिर इसको किसने एक्सप्लेन किया था? इसको एक्सप्लेन किया था टिंडल ने। So it is called Tyndall Faraday effect. इसको क्या कह सकते हैं हम लोग? टिंडल फराडे इफेक्ट भी कहते हैं, और सिंपली टिंडल इफेक्ट। याद रखिएगा सबसे पहले किसने जो हमारा टिंडल इफेक्ट है उसको ऑब्जर्व किया था, किया था हमारे फराडे ने, और फिर एक्सप्लेन किया था टिंडल ने। इस वजह से इसे हम लोग टिंडल फराडे इफेक्ट भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्या है कंडीशन फॉर टिंडल इफेक्ट की, टिंडल इफेक्ट की कंडीशंस क्या है, ध्यान दीजिएगा क्या है। The diameter of colloidal particle should be comparable to the wavelength of light used. आप जिस वेवलेंथ की लाइट यूज़ कर रहे हो और जो डायमीटर के, सॉरी, जो कोलॉइडल पार्टिकल्स की डायमीटर है वो कंपेरेबल होनी चाहिए, याद रखिएगा ये पहली कंडीशन है। दूसरी क्या है, the refractive indices of disperse phase in a dispersion medium should differ. जब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है डिस्पर्जन फेस और डिस्पर्स मीडियम की, वो दोनों डिफरेंट होनी चाहिए। इसकी एप्लीकेशन देखिए क्या है। एप्लीकेशन है Gismondi develop ultra microscope based upon the Tyndall effect. क्या डेवलप किया था? अल्ट्रा माइक्रोस्कोप डेवलप किया था। ये इसकी क्या है, इकलौती एप्लीकेशन है, वर्क मार्क्स में आपसे पूछ सकता है, इसलिए मैंने यहाँ मेंशन कर दी है। अब आगे देखिए, आगे यहाँ क्या है, आगे हम लोगों ने एक डायग्राम बनाया, स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिएगा। ये क्या है, पॉइंट सोर्स है, ये आपकी टिंडल कोन है जिसमें जितने में आपकी क्या लाइट की जो पाथ है वो क्या हो गई है, विजिबल हो गई है। ये स्टार्च सॉल्यूशन है आपका, और ये क्या है, जो पॉइंट्स हैं colloidal particle seen as a point of light. ये कैसे जो छोटे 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 पार्टिकल्स हैं वो कैसे बिहेव करते हैं टिंडल इफेक्ट में, वो बिहेव करते हैं एक पॉइंट लाइट की तरह, और सारे जो पार्टिकल्स होते हैं वो पॉइंट लाइट की तरह बिहेव करने लगते हैं और क्या करते हैं, लाइट का जो पाथ होता है वो एलिमिनेट कर देते हैं। इस वजह से हमें अपनी लाइट क्या पाथ दिखता है, लाइट का पाथ दिखने लगता है। फिर क्या है, ये जो आपका गिवन है ये है आपका इल्यूमिनेटेड पाथ ऑफ लाइट, ये हमारा इल्यूमिनेटेड पाथ ऑफ लाइट है, इतना ही है। देखिए ये इसका डायग्राम स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। देखिए टिंडल इफेक्ट में इतना ही है। अब आगे हम लोग पढ़ेंगे अपना ओरिजिन ऑफ चार्ज के बारे में या फिर चार्ज ऑन कोलॉइडल पार्टिकल्स के बारे में, जो कि है मोस्ट इंपॉर्टेंट लेक्चर, जो कि हम लोग आगे पढ़ेंगे, जो कि होगी sixth property of colloids, right. तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको टिंडल इफेक्ट समझ में आ गया हो और मेरे वीडियोस अच्छे लगते हो तो चैनल करेगा सब्सक्राइब, वीडियो करेगा like. Till then bye bye everyone, thank you so much.